Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं अपर्णा। aaj ki recipe बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, तो बच्चे बड़े सभी को ये बहुत ही पसंद आएगी। और आज मैं इसे बनाऊंगी दो तरह से। दो तरह से आप इसे बना सकते हैं, बहुत ही इजी तरीका है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को कर दीजिएगा लाइक और चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। तो यहाँ पे देखिए मैंने लिए हैं दो उबले हुए आलू और ये आलू जो है ना ठंडे होने चाहिए, तो इन्हें हमें इस तरह से मैश कर लेना है। आप चाहें तो आप इन्हें कद्दूकस भी कर सकते हैं, लेकिन बहुत ही इजी तरीका है। इस तरह से फॉक से ये मैश हो जाते हैं और बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है और बिल्कुल भी इसमें गुठलियाँ भी नहीं रहती हैं। तो मैं हमेशा ऐसे ही इसे मैश करती हूँ। और अब हम इसमें डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर। तो चिली आप कम खाते हैं तो कम डालें। थोड़ा सा यहाँ पे डाल देते हैं जीरा पाउडर या फिर जीरा भी डाल सकते हैं और अच्छे से इसको हम मिला देते हैं। तो ये दो आलूओं से आप पूरे परिवार के लिए बहुत ही टेस्टी रेसिपी बना सकते हैं। तो अभी देखिए यहाँ पे मैंने एक प्याज को इस तरह से बारीक बारीक काट लिया है। शिमला मिर्च को मैंने देखिए इस तरह से रिंग में काटा है और इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। तो दो तरह से मैंने शिमला मिर्च ली है और हरा धनिया, साथ ही दो ग्रीन चिली को मैंने कट कर लिया है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं ग्रीन चिली। तो ग्रीन चिली को बहुत ज़्यादा मैं नहीं डालूँगी, थोड़ा ही डालूँगी, क्योंकि पहले ही मैंने इसमें रेड चिली ऐड की हुई है, वरना बच्चे नहीं खा पाएंगे। और आप थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड कर दें और अच्छे से इसको हम मिला देते हैं। और यहाँ पे जो कैप्सिकम है यानी कि शिमला मिर्च और प्याज, उसे हम अभी नहीं ऐड करेंगे। तो अब देखिए यहाँ पे मैंने दो सूखी लाल मिर्चें ली हैं, तो इन्हें हम कैंची से छोटा-छोटा कट कर लेंगे। और अगर आपके पास चिली फ्लेक्स है तो उसका भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। यार मेरे पास इस टाइम चिली फ्लेक्स नहीं था, इसलिए मैंने दो सूखी लाल मिर्चों को इस तरह से कट किया है। और देखिए मैंने इनको ऐसे कट कर लिया है ये छोटे-छोटे पीसेस में। अगर सुखाई हुई लाल मिर्चें हैं ना तो उन्हें आप तोड़ भी सकते हैं, लेकिन इनमें थोड़ा सा मॉइस्चर था इसलिए टूट नहीं रही थी। और अभी मैंने लिया है यहाँ पे आटा, जो नॉर्मल गेहूं का आटा होता है ना वही है ये, जिसे हम रोटी बनाते हैं या फिर पराठा बनाते हैं। तो इसमें नमक वगैरह मैंने कुछ नहीं ऐड किया था, रोटी मैंने बनाई थी तो ये आटा बच गया था। तो इससे मैं आज आपको एक ऐसी रेसिपी बनाना सिखाऊंगी जो आप हमेशा बना सकते हैं और बचे हुए सामान से बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए रोटी के मैंने चार भाग कर लिए हैं, मतलब चार लोइयाँ बना ली हैं, थोड़ी सी बड़े साइज़ की बनाइएगा। और यहाँ पे हम सूखा आटा इसमें डस्ट करके इसको बेल लेते हैं। तो थोड़ा बड़ा हमें इसे बेलना है, देखिए इस तरह से। और जब ये ना रेसिपी थोड़ी सी ज़्यादा आटे की बनती है ना तो ही अच्छी लगती है। तो देखिए मैंने इसको इस तरह से बेल लिया है, थिकनेस आप देख सकते हैं इस तरह से होनी चाहिए। और अब हम यहाँ पे जो हमारा मिक्सचर है ना आलू वाला, उसको हम इस तरह से देखिए टिक्की बना के इसके सेंटर में रखेंगे।
इस तरह से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि थोड़ा सा पतला हो जाए। और अब हम इसके ऊपर रखेंगे थोड़ा सा प्याज। तो प्याज को आलू में इसलिए नहीं ऐड किया था क्योंकि प्याज ऐड करने से इसमें पानी छूटता, क्योंकि नमक पड़ा हुआ था, तो इसलिए प्याज को हम बाद में ऐड करेंगे। और यहाँ पे दो तरह से मैंने शिमला मिर्च ली है, तो मैं आपको दो तरह से नाश्ता बनाना बताऊंगी, आप दोनों तरह से बना सकते हैं। तो एक जो शिमला मिर्च की रिंग है ना, इसमें हम इस तरह से सेंटर में रख देंगे। थोड़ा सा हम यहाँ पे चिली फ्लेक्स इस पर रख देते हैं। और यहाँ पे लिया है मैंने अमूल का मोज़रेला चीज़। तो आपके पास कोई भी चीज़ है, process cheese, mozzarella cheese, cube cheese, तो आप किसी भी चीज़ का इसमें यूज कर सकते हैं। और चीज़ को हम इस तरह से देखिए ग्रेट कर देंगे इसके ऊपर। और जब चीज़ इसमें ऐड होती है ना तो बच्चे तो बहुत ही मन से खाएंगे इसको। और अगर आपके पास चीज़ नहीं है तो आप चीज़ के बिना भी इसे बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप इस पर चीज़ ऐड करें। तो चीज़ की जगह आप इसमें पनीर ऐड कर सकते हैं ग्रेट करके। थोड़ा सा हम ऊपर से इस पर pizza हर्ब्स ऐड करेंगे। अगर आपके पास pizza हर्ब्स नहीं है तो आप इसमें चिली फ्लेक्स ऐड कर सकते हैं, और या फिर चिली बहुत ज़्यादा हो जाएगी तो आप कुछ भी नहीं ऐड करें, क्योंकि इसमें ऑलरेडी वैसे भी हमने जो आलू है उसमें मसाला ऐड किया हुआ है। थोड़ा सा हम इसमें नमक ऐड कर देंगे और इसको हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे। देखिए इस तरह से फोल्ड करने का तरीका आप देख लीजिए। तो तीन बार हम इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे एक ही साइड, और ये जो चौथा है ना इसको हम पीछे की साइड फोल्ड करेंगे। तो इसको हम इस तरह से अच्छे से प्रेस कर देंगे हाथों से। थोड़ा सा हम इस पर आटा डस्ट करेंगे और इसको हम फटाफट से इस तरह से हाथों से प्रेस कर देंगे, क्योंकि हाथों से प्रेस करने से ये होता है ना, इसमें जो स्टफिंग है ना वो हर तरफ अच्छे से फैल जाती है और जो ये पराठा है ना ये फटने का बिल्कुल भी डर नहीं रहता है। तो देखिए मैंने इसको बेल लिया है। इस तरह से बेलना है, बहुत ज़्यादा मोटा मत करिएगा, ना ही बहुत ज़्यादा पतला। और बस इसको हम तवे पे डाल देंगे और थोड़ी देर बाद हम इसको पलट देंगे। और दूसरा तरीका आप देखेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे, तो दूसरा तरीका भी आप ज़रूर देख लीजिएगा। तो इसे अब हम घी, तेल या फिर बटर से सेंक लेते हैं और इसको सेंकने के बाद आप इसे जब इंजॉय करेंगे, मैं आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी, तो बस आप इसको खाते रह जाएंगे, इतना ही ये टेस्टी लगता है। तो फटाफट से इसको हम लो टू मीडियम हीट पे सेक लेते हैं, क्योंकि पराठा कभी भी आप लो हीट पे ना सेकें। लो हीट पे सेकेंगे ना तो वो कड़ा कड़ा सा हो जाता है, और अगर आप उसको हाई हीट पे सेकेंगे तो अंदर से कच्चा रह जाएगा और ऊपर से वो जल जाता है। तो पराठे को हमेशा लो टू मीडियम हीट पे सेकना चाहिए, क्योंकि अगर ठंडा होगा तवा तो भी अच्छा नहीं बनेगा, गर्म होगा तो जल जाएगा। तो हमें इस तरह से देखिए बहुत ही टेस्टी एकदम क्रिस्पी सा हमारा पराठा बनके तैयार हो गया है। देखिए बहुत ही अच्छी इसमें क्रिस्पनेस आई है और अंदर की जो स्टफिंग है उसकी तो बात ही अलग है। तो बस हमारा जो एक पराठा है बनके तैयार है।
देखिए कितना ज़्यादा यमी लग रहा है। तो ये पराठा बनाकर आप बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने ये पराठा बना के बच्चों को दिया तो लंच बॉक्स कभी भी घर पे खाली नहीं आएगा, क्योंकि बच्चे इसको फिनिश करके ही लंच बॉक्स घर लाएंगे, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा यमी लगता है। और बनाने का तरीका भी बहुत ईजी है, क्योंकि इसमें सब्जियां भी आप डाल सकते हैं और चीज़ की वजह से बच्चे बहुत ही मन से इसको खाएंगे। तो अगर आप पनीर डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। तो अब चलिए आपको बताते हैं दूसरा तरीका। तो सारा प्रोसेस वही है, बस यहाँ पे हमें कैप्सिकम की रिंग इसमें नहीं ऐड करनी है। जो बारीक काट के कैप्सिकम रखी थी ना, वो वाली हम इसमें ऐड करेंगे और बस इसको हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे। फिर आपको बताते हैं कि आगे का प्रोसेस क्या है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करें। और अब मैं इसको उसी तरह से फोल्ड करूँगी जैसे मैंने पहले वाला फोल्ड किया था, देखिए इस तरह से। और इसको हम प्रेस कर देंगे इस तरह से फिंगर से। तो प्रेस करना बहुत ज़रूरी है, वरना जो इसकी स्टफिंग है वो निकल जाएगी। तो आप इस तरह से बनाकर इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो बहुत ही टेस्टी हमारी pizza पैटीज़ बनके तैयार हो जाएगी। फ़िलहाल मैं आज इसका पराठा बना रही हूँ, तो आप इसका पराठा भी बना सकते हैं। अगर आपको कम तेल घी पसंद है और अगर आपको थोड़ा सा ऑयली पसंद है तो आप इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं बिना बेले। तो आपकी ये pizza पैटीज़ बनके तैयार हो जाएगी और बहुत ही टेस्टी है, क्योंकि गेहूं के आटे की है तो हेल्दी भी है। तो अब हम इसको भी फटाफट से सेक लेते हैं। फ्रेंड्स, कभी-कभी ना ऑयली खाना खाकर बोर हो जाएं तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं और ये बच्चे बड़े सभी को पसंद आएगी। और कुछ हेल्दी और ज़्यादा इसको करना चाहते हैं तो आप इसमें ढेर सारी सब्जियां भी डाल सकते हैं स्टफिंग में। फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ आलू pizza paratha, एकदम नया पराठा है। तो इस तरह से आप इसे ज़रूर बनाएं, आपको ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी। और आप इसे एक बार बनाएंगे ना तो बार-बार इसको बनाना चाहेंगे। तो इसी तरह से मैंने अपने सारे पराठे बना के तैयार कर लिए हैं। देखिए, तो मैंने यहाँ पे थोड़े से बड़े-बड़े बनाए हैं, आप चाहें तो आप छोटे-छोटे भी बना सकते हैं, तो जैसे भी आपको पसंद है। और ये पराठा इतना ही ज़्यादा यमी है। तो चलिए आपको तोड़ के दिखाते हैं और जब आप इसे खाएंगे तभी आप इसका स्वाद जानेंगे। तो चलिए तोड़ते हैं और देखते हैं कि इसकी अंदर की स्टफिंग है उसके क्या कहने हैं। देखिए, तो देखते ही मुंह में पानी आ जाता है। बस आप किसी को एक देंगे ना तो एक से तो मन भरेगा नहीं। तो आप भी इसे ज़रूर बनाएं मेरे कहने पर और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, साथ ही शेयर भी करें अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लें। आप मुझे Facebook, इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, तो दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.